नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 17 ऑफ फरवरी 2022 के बारे में। 17 फरवरी 2022 आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीजें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे अचूक उपाय के बारे में और एंजल नंबर के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज्यादा बेहतरीन यहाँ पर बना सकते हैं। 17 फरवरी 2022 यहाँ पर देखा जाए गुरुवार का दिन रहेगा, आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण दिन यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देता है। आज के दिन में दो तीन चीजें हैं जो कि आपके लिए काफी ज्यादा जरूरी रहेंगी या फिर उनकी इंपॉर्टेंस आपके लिए काफी ज्यादा रहेगी। पहला, आप किसी न किसी काम को लेकर के थोड़ा सा परेशान रहेंगे और उस काम को जल्दी खत्म करने की कोशिश करेंगे। हालांकि वो हो नहीं पाएगा, बट आप परेशान जरूर रहेंगे, इसके चांसेस यहां पर पूरे पूरे बनते हैं। दूसरा, फैमिली में कोई ना कोई इशू रहेगा जो कि आपको परेशान करे, किसी न किसी रीजन से आप थोड़ा सा स्ट्रेसफुल रहेंगे, इसके चांसेस भी यहां पर ज्यादातर दिखाई देते हैं। और तीसरा, आप कहीं ना कहीं भविष्य को लेकर के भी थोड़े से चिंतित नजर आ सकते हैं। आज के दिन भविष्य को लेकर के भी कुछ सवाल आपके दिमाग में चल सकते हैं जिनके जवाब आपको शायद ना मिल पाए। तो कुछ इस तरह की परिस्थिति आज के दिन में आप सभी की रहती हुई दिखाई देती है, जहां पर एक अनस्टेबिलिटी या एक, एक अनसर्टेनिटी का माहौल यहां पर बनता हुआ रहेगा और उसके कारण से आप थोड़ा सा परेशान महसूस करते हुए नजर आएंगे। हालांकि दिन बहुत ज्यादा नेगेटिव नहीं है, मेहनत का फल मिलेगा, दिन थोड़ा सा स्लो रहेगा, मतलब कि दिन को काटना थोड़ा सा मुश्किल होगा, थोड़ा सा लंबा दिन आपको जाता हुआ नजर आएगा एंड थोड़ा सा आपको कहीं ना कहीं ऐसा लगेगा कि मेहनत ज्यादा करनी पड़ रही है आज के दिन में, बट फिर भी काम समय पर नहीं हो पा रहा। तो कुछ इस तरह की चीजें डेफिनेटली यहां पर होती हुई नजर आएंगी। आज के इस दिन में जितना आप अपने काम में इन्वॉल्व रहेंगे, जितना आपका इन्वॉल्वमेंट फोकस कहीं पर रहेगा, डेडिकेशन कहीं पर रहेगा, उतना ही आपको अच्छा रिजल्ट यहां पर जरूर मिलेगा। आज का जो दिन है वो फीमेल्स के लिए, महिलाओं के लिए काफी ज्यादा अच्छा जाता हुआ दिखाई देता है, खासकर उन महिलाओं के लिए जो आने वाले समय में अपनी फैमिली को आगे ले जाना चाहती हैं, फैमिली प्लानिंग की कोशिश कर रही हैं, उनके लिए तो ये बहुत ही ज्यादा अच्छा दिन है। आप सभी को अच्छे परिणाम देखने को मिल सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, आप सभी के लिए अच्छा रहेगा दिन, कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं रहेगी। जॉब में नई अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। इंटरव्यूज अगर आपके चल रहे हैं तो डेफिनेटली यहाँ पर इंटरव्यू क्लियर होने का भी योग यहाँ पर बनता है, वो भी काफी ज्यादा पॉजिटिव दिखाई देता है। तो ये डेफिनेटली आज का जो दिन है आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा और प्रोग्रेसिव डे यहाँ पर रहेगा।
फाइनेंशियली कोई बहुत ज़्यादा लॉसेज नहीं है, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर नहीं दिखाई देती। और साथ ही साथ शेयर मार्केट में भी देखा जाए तो it will be an average day, बहुत ज़्यादा दिक्कत परेशानी आज के दिन में नहीं महसूस होगी आपको। इसके बाद यहाँ पर देख लिया जाए रिलेशनशिप में ये जो दिन रहेगा ये थोड़ा सा टकरार और उसके बाद एक थोड़ा सा रेस्पेक्ट एंड प्यार वाला माहौल बना के रखेगा। मतलब कि थोड़ी सी परेशानियां क्रिएट हो सकती हैं, but there is a chance in the day कि आप उन परेशानियों को सॉल्व कर पाएं, आप उन चीज़ों को अच्छे से सॉल्व करके अपने रिश्ते को बचा पाएं और ज़्यादा प्रॉब्लम होने से अपने आप को बचा लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो आने वाला दिन फिर ख़राब चला जाएगा और वहाँ पे दिक्कत परेशानियाँ बढ़ जाएंगी। तो इसीलिए आज की प्रॉब्लम को आज ही सॉल्व कर लीजिएगा, उसे कल तक पर मत डालिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो हेल्थ वाइज आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा मिल सकता है। हेल्थ में आपके इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, ग्रोथ देखने को मिलेगी और रिकवरी कहीं ना कहीं आप अच्छे लेवल पे रख पाएंगे। तो कोई दिक्कत कोई परेशानी हेल्थ को लेकर के भी आपकी कुंडली में, मतलब कि इस दिन की कुंडली में नहीं दिखाई देती। यहां पर देखा जाए ग्रहों और नक्षत्रों की चाल के आधार पर देश और दुनिया में अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं एजुकेशन सेक्टर में कुछ उतार चढ़ाव या एजुकेशन सेक्टर की तरफ से कोई ब्रेकिंग न्यूज यहां पर देखने को मिल सकती है, या फिर बच्चों की तरफ से कोई परेशानी या कोई दिक्कत यहां पर देखने को मिल सकती है, इसके पूरे पूरे चांसेस यहां पर बनते हैं। या फिर फीमेल्स को लेकर के कोई ब्रेकिंग न्यूज आए, कोई अचीवमेंट मिले, कोई मान सम्मान मिले, या फिर फीमेल्स को लेकर के कुछ अनाउंसमेंट हो, तो कुछ इस तरह के भी न्यूज आप देख सकते हैं। इसके अलावा देश और दुनिया में देखा जाए तो उत्तर दिशा में, नॉर्थ डायरेक्शन में कुछ प्राकृतिक घटनाएं घटने के भी चांसेस यहां पर जरूर दिखाई देते हैं, but nothing serious, nothing major, बहुत ज्यादा क्रिटिकल यहां पर नहीं दिखाई देता। राशियों के आधार पर देख लिया जाए तो मेष राशि के लिए दिन अच्छा है। मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, तुला राशि और मीन राशि के लिए दिन काफी ज्यादा ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। नंबर्स में यहां पर अगर हम बात कर लें तो नंबर एक, नंबर तीन, नंबर पांच, नंबर छह और नंबर आठ वालों के लिए दिन अच्छा है। थोड़ी सी मेहनत ज्यादा है बट उसके बाद डेफिनेटली यहां पर अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। अल्फाबेट्स में यहां पर देखा जाए तो अल्फाबेट्स में A, B, J, V, S, P, M और एन आप सभी के लिए दिन काफी ज्यादा पॉजिटिव यहां पर दिखाई देता है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर अचूक उपाय के बारे में और एंजल नंबर के बारे में, जिसको करने से आप अपने दिन को अच्छा बनाते हैं। उससे पहले अगर आज आपका जन्मदिन है, अगर आज आपकी एनिवर्सरी है या फिर आपके जीवन का कोई विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। यही प्रार्थना करता हूं कि दिन आपका मंगलमय हो, कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी ना हो और आप अच्छे लेवल पे अपने दिन को निकाल पाएं। आज अगर आपका जन्मदिन है तो ये जो साल रहेगा ये आपके लिए डेफिनेटली अचीवमेंट वाला साल रहेगा, अपॉर्चुनिटीज वाला साल रहेगा एंड ग्रोथ एंड सक्सेस वाला साल रहेगा। शादी नहीं हुई है इस साल शादी कर सकते हैं आप, बहुत अच्छा दिन है आपके लिए, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। मतलब कि पूरा साल मैरिज के लिए, खुशियों के लिए, फैमिली हैप्पीनेस के लिए काफी ज्यादा आपके लिए पॉजिटिव रहेगा।
एक और बात बता देता हूं यहां पर आपको कि 23 फरवरी से लेकर के 27 फरवरी तक मैं दिल्ली, दिल्ली ट्रैवल कर रहा हूं, दिल्ली में रहूंगा मैं। तो अगर आप भी मुझसे दिल्ली में मिलना चाहते हैं, अपनी कुंडली का एनालिसिस करवाना चाहते हैं, तो प्लीज़ मुझे WhatsApp पर मैसेज कर दीजिएगा कि आप दिल्ली में अपना अपॉइंटमेंट चाहते हैं। बाकी की सारी जानकारी आपको WhatsApp पे मिल जाएगी। WhatsApp का नंबर आपको स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है, वहां पर आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा। आज का जो एंजल नंबर रहेगा ये बहुत ही ज़्यादा शानदार नंबर आपको मिलने वाला है, क्योंकि आज जो कैलकुलेशन आई है नंबर की वो बहुत ही प्यारी कैलकुलेशन आई है और यहाँ पर डेफिनेटली एक सुकून, एक शांति और एक डेडिकेशन आपको ये नंबर देता हुआ नजर आएगा। आज का जो नंबर है वो नोट कर लीजिएगा प्लीज, 8279। बहुत ही इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल नंबर है, बट काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नंबर यहाँ पर दिखाई देता है। ये नंबर आपको एक नई दिशा, एक नई राह, एक नया रास्ता बनाने में मदद करेगा। आज कितनी भी क्रिटिकल सिचुएशन क्यों ना हो, कितनी भी बड़ी परेशानी क्यों ना हो, बड़ा मानसिक स्ट्रेस क्यों ना हो, छोटा सा ये नंबर आपकी मदद करने की पूरी पूरी कोशिश करेगा। इस नंबर को अपने हाथ के पीछे की तरफ लिख दीजिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, और दिन में 2 से 3 बार अपने हाथ को देखने की कोशिश करिएगा। किसी भी कलर से लिख सकते हैं और किसी भी हाथ पर लिख सकते हैं, लेफ्ट और राइट से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप बस लिख दीजिएगा, आपका काम बन जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर वैदिक उपाय के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और ज़्यादा बेहतरीन बनाते हैं। देखिए ये जो दिन रहेगा इसमें आपको, क्योंकि आपको थोड़ा सा रिलैक्स रहना है, इसलिए दिन की शुरुआत भी उतनी ही अच्छी होनी चाहिए। आज जब आप सुबह दिन में उठते हैं तो अपनी माताजी से आशीर्वाद ज़रूर लीजिएगा, अपनी माताजी से कुछ ब्लेसिंग्स लीजिएगा, उन्हें हग करिएगा, उनसे बातचीत करिएगा और उनका चेहरा देख के अपने दिन की शुरुआत करने की कोशिश करिएगा। बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आज सुबह सुबह सूर्य को जल चढ़ा दें, सूर्य की आराधना कर लें, ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का चांट कर लें, उससे भी आपको काफी ज्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। पानी में हल्दी मिला के नहाना, ना, नहाने की कोशिश करिएगा, उसमें भी आपको फायदा मिलेगा, उससे भी आपका दिन अच्छा बनेगा। किसी विशेष कार्य से बाहर जाते हैं तो फिर आज आप लाइट कलर को इस्तेमाल करिएगा या फिर लाइट ब्लू कलर जो मैंने, जैसे मैंने पहन रखा है, इस तरह का अगर कोई कलर हो तो उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आपके लिए अच्छा जाएगा। बहुत ज़्यादा डार्क कलर और डार्क ब्राउन कलर आपको आज अवॉइड करना है पूरी तरह से, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा शाम के समय में आपको क्या करना है, आज के दिन में अगर आप पीपल के पेड़ पर सरसों के तेल का दिया लगा देते हैं शाम के समय में, तो वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा देगा। जो पीपल के पेड़ पर सरसों के तेल का दिया आज आप लगा रहे हैं, मेक श्योर कि वो आटे का दिया हो और उसमें आटे में हल्दी मिला के दिया बना के सरसों का तेल डाल के आपको पीपल के पेड़ पर लगाना है। और पीपल के पेड़ पर जब आप दिया लगाएंगे तो मेक श्योर कि आपकी जो फेसिंग रहेगी, जो फेस पोजीशन रहेगा, वो आपका ईस्ट डायरेक्शन में रहेगा एंड वहां पर आप दिया लगाएंगे। एंड आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब आप दिया लगाएं आपको जो भी सबसे बड़ी परेशानी आपके जीवन में चल रही है उसको आपको वहां पर बोलना है और उस परेशानी को खत्म करने के लिए प्रार्थना करनी है।
इन केस अगर आप पीपल के पेड़ पर नहीं जा सकते, वहां पर नहीं बोल सकते, तो यही काम आप अपने घर के मंदिर में कर दीजिएगा। पहली प्रायोरिटी पीपल का पेड़ रखिएगा। अगर पीपल का पेड़ ना हो तो अपने घर के मंदिर में या फिर घर के पूर्व दिशा में ये काम कर दीजिएगा, इससे आपको फायदा मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं कि वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।